आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ meter square of the field, चार option दियें बताने चारों में से कौन सा सही है तो देखे बच्चो इसके लिए मैं आपको trapezium बना कर दिखा देती हूँ कि trapezium किस type का होता है तो उसकी दो sides क्या है, parallel है उसने question में given है मुझे तो देखे मैं diagram बना देती हूँ इसका तो बच्चो देखे हमारे trapezium बन चुका है, तो A, B, C, D क्या है, trapezium है और trapezium में क्या है बच्चो इसमें parallel sides है, इसकी कौन-कौन सी A, B, parallel है CD के तो देखे बच्चो इसमे A, D बराबर B, C होता है और यह मेरे को कितना given है 260 meter given है तो यहां से इसे 260 लिख देते हैं इसे भी 260 लिख देते हैं जो A, B है वो कितनी है 200 meter और जो यह पूरा CD है, CD कितना दिया हुए बच्चो मुझे, CD मुझे पूरा given है, that is 400 meter तो यहां से देखे, मैंने क्या करा A, E एक perpendicular डाल दिया यहां से, A, E perpendicular डाल दिया D, E पर, ऐसे ही मैंने B, F perpendicular डाल दिया, C, F पर तो जब यह perpendicular डाल दिया और A, B parallel है CD के, तो इसका मतलब A, B parallel है, E, F के भी जब यह parallel है, तो इसका मतलब क्या है, A, B, E, F के बराबर है तो कितना हो गया यह? 200 मीटर हो गया, तो यहां से यह 200 मीटर ले लो तो यहां देखिए, बच्चों, जब यह parallel lines है, तो इसका मतलब D, E, F, C के बराबर है D, E, बराबर है F, C के, तो 400 minus 200 यह total 400 है न, यह E, F minus कर दी मैंने 200 तो इन दोनों की side आ गए, D, E plus F, C की दोनों बराबर हैं तो दोनों को 2 से divide कर दूंगी तो इसका मतलब मेरी एक side आ जाएगी तो यहां से देखिए, यह आ गए 200 upon 2 अब इसे solve कर लो, तो यह आ जाएगा 2, 1, 2, 0, 0 तो यह 100 की आ गए, D, E और F, C भी आ गए, 100 की तो यह देखिए, A, E, D और B, F, C क्या है, एक राइट एंगल ट्राइंगल है, तो राइट एंगल ट्राइंगल में क्या होता है बच्चो, कि हाइपोटेनिस का square, मतलब कि 260 का square is equals to होता है, base का square that is 100 का square plus height का square, मतलब A, E मान लो, जाए, B, F, मान लो, दोनो ही बराबर है, तो A, E का square ले दिया मैंने यहाँ पर तो यहाँ लिख देते हूं मैं कि A, E बराबर है, किसके, B, F के क्योंकि दोनो parallel lines के बीच में perpendicular डला हुए ने, इसलिए, तो 260 का square करोगे, तो यहाँ जाएगगा, 67600 और यहाँ से यह आजाएगा, 10,000 और यह आजाएगा, प्लस A, E का square, तो 67,600 में से 10,000 जाएगा, तो यह आजाएगा, मेरा यहाँ से 57,600, दोनों तरफ square root ले दो, तो A, E की value आजाएगी, मेरी 240, तो A, E की value आगई, 240 240 यहां से और AE किसके वराबर BF के तो BF भी आगे 240 तो देखिए बच्चों अब यहां से area of trapezium निकालना है मुझे तो area of trapezium होता है 1 by 2 into में sum of parallel sides मतलब AB plus CD into में height of the trapezium तो height क्या है AE है AE बोल लो चाहिए BF बोलो बात एक है तो यहां देखिए values put कर दो आप तो 1 by 2 AB कितना है मेरा AB है मेरा 200 और CD है मेरा 400 into में AE कितना है AE मेरा निकल कर आगे बच्चों कितना 240 तो यहां से अब इसे solve कर देते हैं तो यह आजाएगा यहां से 1 by 2 into में 600 into में 240 अब इसे solve कर दो तो यह आजाएगा 212, 2240, 1260, 72000 इसका एरिया आगया तो देखते हैं बच्चों कौन सा option सही है C option हमारा सही answer है Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर